हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं डॉक्टर उमाशंकर सिंह, मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, आज बात करेंगे टिटनेस के बारे में, यानी कि जो टिटनेस होता है ये क्यों होता है। तो जब भी आपको चोट लग जाए, खास करके लोहे से चोट लग जाए या फिर बड़ी चोट लग जाए किसी भी चीज से, तो आपको जैसे खुला ओपन एक तरह का कहें चोट हो जाए, जैसे कि स्किन हट जाए इस तरह का, तो आपको डर रहता है कि टिटनेस होने का चांस ज्यादा होता है। इस कंडीशंस में आपको टिटनेस का इंजेक्शन लगवाना बेहद जरूरी होता है। तो साथियों, जो टिटनेस होता है यह एक गंभीर जीवाणु रोग होता है जो कि मांसपेशियों और जो आपकी नसें होती हैं, जैसे नस जो होती हैं, नसों को प्रभावित करता है और इसे लाकजा के नाम से भी जानते हैं। यानी कि जो लाकजा होता है, आपका जो मुंह का बंद हो जाना, जबड़ा जो है कि एक तरह से अकड़ जाता है, खुलता नहीं है, उसी को लाकजा कहते हैं। साथियों, यह संक्रमण रोग नहीं कहें तो एक दूसरे से फैलने वाली बीमारी नहीं है, लेकिन इसके बैक्टीरिया जो पाए जाते हैं, ये बैक्टीरिया टिटनेस का बैक्टीरिया जो होता है ये खाद, मिट्टी, गोबर और आंतों में भी पाए जाते हैं। जैसे इंसान है, इंसान के आंतों में भी पाए जाते हैं और उसके साथ साथ जो पशु होते हैं उनके आंतों में भी पाए जाते हैं। साथियों, यह बैक्टीरिया खुले घाव पे ज्यादा अटैक करते हैं, यानी कि जब खुली घाव होती है तो ज्यादा इन्फेक्शन या फिर कहें तो उनका जो है कि चांस बनता है कि वो रिएक्ट करेंगे। टिटनेस ज्यादातर गर्म जलवायु वाले जगहों पे पाए जाते हैं, यानी कि जहां पे ज्यादा गर्म जलवायु होती है वहां पे ज्यादा होने का चांस रहता है। साथियों, टिटनेस के लक्षणों में मांसपेशियों में तेज ऐंठन होती है, जैसे लगे कि एकदम अकड़ जाती है, आप सीधा करेंगे सीधा नहीं होगा। इस कंडीशन को टिटनेस के नाम से जानते हैं। साथियों, जो टिटनेस के लक्षण होते हैं ये जो है कि चोट लगने के 5 से 10 दिन बाद तक माने आ सकते हैं, दिखाई दे सकते हैं, जिससे कि आपको बचाव के लिए टिटनेस का इंजेक्शन लगवाना होता है। टिटनेस के लक्षणों में कहें तो सांस लेने में तकलीफ होती है, कोई चीज आप निगल रहे हैं, खा रहे हैं तो उसमें भी दिक्कत होता है, जिससे कि आपकी समस्या सॉल्व नहीं होने का नाम लेती है और आप परेशान हो जाते हैं। तो साथियों, अक्सर किसी व्यक्ति को किसी चोट आदि लग जाने की वजह से कहें तो हाथ और पैरों में जख्म हो जाए और उसके वजह से उनको दिक्कत हो जाए तो उसको टिटनेस कहें तो रोग हो जाता है और उनको बचाव के लिए टिटनेस का इंजेक्शन ले लेना चाहिए। कुछ दवाएं भी होती हैं इसमें होम्योपैथिक, जो कि बहुत ही बेहतरीन काम करती हैं। आपको टिटनेस से बचना है, चोट लग गई है तो सबसे पहले काम करना है कि आपको लीडम पाल मेडिसिन लेनी होती है। साथियों, लीडम पाल मेडिसिन होती है, इसको आपको यूज करना होगा, जिससे कि आपको टिटनेस का यानी कहें तो एक तरह का टिटनेस होने का जो चांस होता है वो टल जाता है। तो साथियों, लीडम पाल को आपको 200 पावर में सुबह शाम सिर्फ 2 दिन लेना है, इससे ज्यादा नहीं लेना होता है, सिर्फ 2 दिन लेना है या फिर 2 खुराक भी ले लें तो भी बहुत बेहतरीन रिस्पांस आपको देखने को मिलेगा।
साथियों। लेकिन इसके बाद अगर मान लीजिए आप टिटनेस का इंजेक्शन नहीं लगवाएं, दवा नहीं लिए, तो उसके बाद जो होम्योपैथिक मेडिसिन आती हैं इसको मैं आपको बता दूं तो जो सबसे पहली मेडिसिन आती है इसमें नक्स भूमिका। तो जो नक्स भूमिका होती है साथियों, नक्स भूमिका टिटनेस के रोगी की पीठ का धनुष की तरह टेढ़ा हो जाना, आंख और चेहरे में टेढ़ापन सा आ जाना, सांस भारी होना, जरा सी मेहनत करने या पैदल चलने से हाँफने लगना, ऐसी अगर समस्या आ रही है तो आपको नक्स भूमिका 30 पावर में लेकर आना है और 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम लेना है। दूसरी मेडिसिन आती है हाइड्रोसाइनिक एसिड। साथियों जो हाइड्रोसाइनिक एसिड होती है ये भी बहुत बेहतरीन काम करती है। तो हाइड्रोसाइनिक एसिड औषधि का टिटनेस रोग के लिए बहुत ही असरदार औषधि मानी जाती है। इस औषधि का सबसे अच्छा असर रीढ़ की हड्डी पर पड़ता है। रोगी की मांसपेशियों का चेहरा तथा पीठ का आक्षेप जो होता है कि शून्य पड़ जाता है, रोगी का जबड़ा अकड़ जाता है, सांस रुक रुक कर आती है, मुंह से झाग आने लगता है, शरीर अकड़ जाता है, पीठ टेढ़ी हो जाती है। इस तरह के टिटनेस के लक्षण में रोगी को हाइड्रोसाइनिक एसिड की साथियों शक्ति 6 शक्ति में भी दे सकते हैं, लेकिन अगर ये न मिले तो आपको 30 पावर में लेके आना है और 2-2 सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम रिवाइज करना है, जिससे कि आपका ठीक हो जाएगा। तीसरी मेडिसिन आती है इसमें साइक्यूटा वायरोसा। साथियों जो तीसरी मेडिसिन है साइक्यूटा वायरोसा है। रोगी का शरीर अचानक अकड़ जाना, बेहोशी छा जाना, शरीर के सारे अंगों का कांपने लगना आदि लक्षणों के बाद शरीर बिल्कुल कमजोर पड़ जाना, सांस का रुक रुक कर आना, जबड़ा अकड़ जाना, पीठ टेढ़ा हो जाना, रोगी के आंखों की एक जगह जम जाना, अर्थात ऐसी दिक्कत अगर आपको देखने को मिलता है तो आपको इसको 30 पावर में लेके आना है और 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम लेना है, जिससे कि आपको बहुत बेहतरीन रिस्पांस देखने को मिलेगा। साथियों फाइसोस्टिग्मा एक मेडिसिन आती है। फाइसोस्टिग्मा चौथी मेडिसिन है जो कि टिटनेस के लिए बेहतरीन है। रोगी की रीढ़ की हड्डी में उत्तेजन बढ़ जाना, टांगों की रीढ़ की हड्डी का अकड़ जाना, आंख की पुतली कभी फैल जाती है कभी सिकुड़ जाती है, सिकुड़ जाना आदि लक्षणों में रोगी को फाइसोस्टिग्मा जो होता है कि यूज करना चाहिए। पांचवी मेडिसिन आती है कार्बोलिक एसिड। कार्बोलिक एसिड औषधि को टिटनेस रोग के किसी भी प्रकार के लक्षणों में बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। चिकित्सा ने इसे औषधि को टिटनेस में बहुत ही सफलतापूर्वक इस्तेमाल किया है, तो आप भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो साथियों इस वीडियो में बस इतना ही, लेकिन जाते जाते मैं आपसे एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊं आपको आसानी से मिल जाए, और लाइक एंड शेयर जरूर करते रहिएगा। तो साथियों और लाइव के लिए बात करूं तो आप अपने जो भी समस्या है तो समस्या को नीचे कमेंट बॉक्स में जाएं और उसमें आप कमेंट करें, अपना नाम पता के साथ साथ अपने बीमारी का नाम बताएं, उसका मैं ट्रीटमेंट आपको बताऊंगा। प्रत्येक संडे को 12 बजे से आऊंगा लाइव और 12 बजे आपको लाइव देखने को मिलेगा कि आपके समस्या का समाधान हो जाएगा। उस टाइम भी आप कमेंट कर सकते हैं। तो साथियों इस वीडियो में बस इतना ही, इजाजत दीजिए, जय हिंद, धन्यवाद साथियों।